यहाँ जीते वही आकर जो हिम्मत जीत लाए थे, हँसी दुनिया यहाँ जिन पर वही सरताज कहाए थे। और गिरे वो ही यहाँ आकर जो आए अश्व पर चढ़कर, गिरेंगे वो यहाँ क्या जो सरक कर रण में आए थे। आओ आज हम तुमको लिए चल रहे हैं जो विचित्रताएँ का टॉपिक है उसके बारे में लिए चल रहे हैं कि सबसे बड़ा जीवित पक्षी शुतुरमुर्ग कहाता है और सबसे बड़ा कपि दुनिया में गोरिल्ला कहलाता है। सबसे बड़ा जीवित पक्षी शुतुरमुर्ग कहाता है, सबसे बड़ा कपि दुनिया में गोरिल्ला कहलाता है। सबसे छोटा स्तनी जो छछुंदर वो कहलाई है और अंड जरायुक्त स्तनी जो कंगारू बतलाई है। अंड जरायुक्त स्तनी जो कंगारू बतलाई है। सबसे व्यस्त जो मानव का अंग हृदय वो बतलाते हैं। सबसे व्यस्त मानव का अंग हृदय को बतलाते हैं। और सबसे बड़ा जीवित सरीसृप टर्टल कछुआ कहलाते हैं। सबसे बड़ा जीवित सरीसृप, सबसे व्यस्त मानव का अंग हृदय बतलाया जाता है और जो सबसे बड़ा जीवित सरीसृप वर्ग का जो प्राणी होता है वो टर्टल होता है, जिसे कछुआ कहलाते हैं। और तेज उड़ने वाला पक्षी कटिपुंज कहलाता है। ये कछुआ है, टर्टल कछुआ। तेज उड़ने वाला पक्षी कटिपुंज कहलाता है। स्थायनी टेल्ड स्विफ्ट दुनिया में दूजा नाम कहाता है। स्थायनी टेल्ड स्विफ्ट दुनिया में दूजा। कटिपुंज पक्षी बहुत तेज दौड़ता है, सबसे तेज दौड़ने उड़ने वाला पक्षी है, जिसे इंग्लिश में कहते हैं स्थायनी टेल्ड स्विफ्ट। तेज दौड़ने वाला जंतु चीता ही तो होता है और सबसे तेज दौड़ने वाला जंतु चीता ही तो होता है। और सबसे बड़ा सर्प जो है पाइथन ही तो होता है। सबसे बड़ा सर्प पाइथन बताया गया है। सबसे छोटा पक्षी जो हमिंग बर्ड कहाता है, जिसे गुंजन पक्षी भी कहते हैं। सबसे छोटा पक्षी जो उसे हमिंग बर्ड कहाता है। सबसे बड़ा अंडा जो शुतुरमुर्ग दे जाता है। सबसे बड़ा अंडा किसका है? शुतुरमुर्ग का। सबसे ऊँचा स्तनी जो जिराफ अफ्रीका वाला है। सबसे ऊँचा स्तनी जो जिराफ अफ्रीका वाला है और बड़ा व भारी स्तनी जो नीली भैल मछाला है। कीवी पक्षी सबसे छोटा है, सबसे बड़ा अंडा शुतुरमुर्ग देता है और सबसे ऊँचा स्तनी जो धरातल पर पाया जाता है वो जिराफ अफ्रीका का है। शुतुरमुर्ग का अंडा सबसे बड़ा है। ये अंडों में जब पूछा जाएगा, इसके अंडे की कोशिका भी सबसे बड़ी होती है। और सबसे ऊँचा स्तनी जो है वो जिराफ और सबसे बड़ा भारी स्तनी जो है नील व्हेल जो बताई गई है वो मछली है। आगे सबसे बड़ा स्थली स्तनी जो अफ्रीकी हाथी कहता है, सबसे बड़ा स्थली स्तनी जो अफ्रीकी हाथी कहता है। अंड प्रजक स्तनी जो एकीडना व डर्क विप्लेटी सता है। अंड प्रजनक स्तनी जो है एकीडना सबसे बड़ा स्थली स्तनी अफ्रीकी हाथी, और जो अंड प्रजनक स्तनी है वो एकीडना व डर्क विप्लेटी सता है। अब दोहा में आ जाओ। आदि मोलस्का कीटोडर्मा लैमर आदि प्राइमेट, आदि मोलस्का कीटोडर्मा लैमर आदि प्राइमेट, मतलब आदि मोलस्का किसे कहते हैं? कीटोडर्मा को। लैमर क्या है? आदि प्राइमेट है। और बुद्धिमान चिंपैंजी कपि, छोटा गिब्बन कपि बेट, सबसे बुद्धिमान चिंपैंजी है कपि, और सबसे छोटा कपि पूछा जाए तो गिब्बन आसन आंसर दीजिएगा। फ्राइनोसोमा छोटी जरायुज छिपकली, सबसे छोटी जरायुज छिपकली है फ्राइनोसोमा। और बड़ा मेढक राना गोलियाथ, बड़ा मेढक सबसे बड़ा मेढक कहा जाता है राना गोलियाथ कहा जाता है। ये छिपकली है जिसे हमने अभी बताया था, कौन सी छिपकली? फ्राइनोसोमा छिपकली। और सबसे बड़ा गैस्ट्रोपॉड जो हेमीफस्कस होती, सबसे बड़ा गैस्ट्रोपॉड जो होता है वो हेमीफस्कस होता है। और लंबी कोशिका तंत्रिका कोशिका आदि हेलमिथीन्स प्लेनेरिया हो, सबसे लंबी कोशिका अगर पूछी जाए ये गो-, राना गोलियाथ मेढक है। सबसे लंबी कोशिका अगर पूछी जाए तो आप तंत्रिका कोशिका कहेंगे। और सबसे पहले सबसे आदि हेलमिथ जिसे लोग रोग होते हैं फाइलेरिया वगैरह, वो प्लेनेरिया, प्लेनेरिया सबसे आदि हेलमिथ है। और आदि एनेलिड पालीगार्डियस छोटी अस्थि स्टेपिस वाय, आदि एनेलिड, आदि एनेलिड है पालीगार्डियस और सबसे छोटी अस्थि जो है वो स्टेपिस है। और आदि आर्थ्रोपॉड पेरीपेट्स, आदि आर्थ्रोपॉड पेरीपेट्स ये है। बड़ा जीवाश्म सरीसृप जाइंटो जाइजेंटोसोरसा है, बड़ा जीवाश्म जो है सरीसृप का वो जाइजेंटोसोरसा है। बुद्धिमान होमोनिडा मनुष्य है, सबसे बुद्धिमान होमोनिडा मनुष्य को बताया गया। आदि स्तनी एकेडिना आदि स्तनी एकेडिनाए। अंड प्रजनन स्तनी जो डकबिल प्लेटी पास कहा है। अंड प्रजनन स्तनी जो है वो डकबिल प्लेटी पास कहाता है। छोटा उड़नहीन पक्षी जो कीवी रहो कहा है। कीवी पक्षी सबसे छोटा है जो उड़ नहीं पाता है। स्कोलियोड मत्स्य जो जरायुज रही कहा है। स्कोलियोडॉन मत्स्य जो है वो जरायुज कहलाती है। और जरायुज अर्थोपोडा बिच्छू है। जरायुज अर्थोपोडा जो है वो बिच्छू, बिच्छू किस संघ में आता है? अर्थोपोडा में। ये जरायुज अर्थोपोडा है बिच्छू। सुनियो ध्यान लगाए, वाइपर व समुद्री सर्प जो जरायुज सर्प कहा है। अगर तुमसे पूछे कि जरायुज सर्प कौन है, वो वाइपर या समुद्री सर्प जरायुज सर्प कहलाते हैं। आगे है, है एकमात्र विषैली छिपकली। ये कौन हमने बिच्छू किसमें बताया था, आप बताइएगा। जरायुज आर्थोपोडा बिच्छू है और ये है तुम्हारा कीवी पक्षी। और है एकमात्र विषैली छिपकली हैलोडर्मा कहा है। सबसे विषैली मत्स्य जो स्टोन मीन दर्शाए। सबसे विषैली छिपकली हैलोडर्मा, सबसे विषैली मछली जो है वो स्टोन मीन। और सबसे बड़ा विषाणु जो पाक्स विषाणु कहाता है, सबसे बड़ा विषाणु जो पा, पाक्स विषाणु कहाता है, सबसे बड़ा विषाणु जो है पाक्स विषाणु कहाता है। और यकृत जो होती बॉडी में बड़ा ग्रंथि कहलाता है। सबसे बड़ी ग्रंथि कौन है? यकृत। सबसे बड़ी अस्थि जो है वो फीमर को बताई जाती है। फीमर को सबसे बड़ी ग्रंथि बताया जाता है। सबसे बड़ी अगर अस्थि है शरीर में उसको फीमर को बताई जाती है। और ग्लूटियस मैक्सिमस जो है बड़ी पेशी बतलाई जाती है। ग्लूटियस बड़ी पेशी बतलाई जाती है।